उत्सवों और द्योहारों का देश है भारत यहां हर उत्सव को आनन उल्लास और उत्सव के साथ मनाया जाता है उत्सव के मौके पर मेलों का आयोजन भी यहां एक आम बात है पर यह आम मेले कुछ खांस हो जाते हैं अपनी कुछ विशिश्टाओं के कारण एक ऐसा ही मेला है बाली चात्रा भारत के पूर्वी तटपर स्थित ओरीशा की पूर्व राजधाने कटक के समीप प्रवाहित माहनदी के किनारे हर वर्ष कार्थिक पूर्णिमा से लेकर एक सब्तहा तक इस विशाल मेले का आयोजन होता है इस मेले की विशिश्टा है इसकी एतिहासिक प्रुष्ट भूमी प्राचीन काल में ओरीशा के व्यापारी इसी महानदी के तट से बड़े बड़े जलियानों में सहासिक नौयात्रा पर निकल कर महानदी और बंगाल की खाड़ी को पार करते हुए दक्षिन पूर्वी दिशा में स्थित, जावा, सुमात्रा, बाली आदी द्वीपों की यात्रा करते थे यहां से वस्त्र, मसाले, आदी कई प्रकार के सामान ले जाकर उसे वहां बेच कर वहां से वे लाते थे आकरशक तथा दैनिक जीवन की कई उप्योगी वस्तू जिन्हें वे अपनी वापसी यात्रा के अंतिम पड़ाओ उसी महानदी के तट पर रधर्शित तथा विक्रेह करते थे और उसी बाली द्वीप की यात्रा की स्मृती में इसे बाली जात्रा कहा जाने लगा सद्यों से आयुजित होते आ रहे इस मेले का स्वरूप समय के साथ साथ बदलता चला गया और विशाल होता चला गया व्यापार के साथ साथ इस से जुर्ते गए मनोरंजन के कई साधन आज इस मेले में बड़े बड़े जूलों के साथ साथ तरह तरह के मनोरंजक खेल भी देखने को मिलते हैं बच्चे तो इस मेले का भरपूर आनन उठाते हैं मेला लगे और वहाँ खाने पीने का इंतजाम ना हो ये भलाक कैसे हो सकता है यहाँ कटक के सूप्रसित दही बड़ा आलू दम के साथ साथ अब कई देशी विदेशी व्यंजन मिलने लगे हैं पनीर की स्वादिश सबजी के साथ ठुंकापूरी के नाम से जाने जाने वाली बड़ी पूरी वो विशेश व्यंजन है जिसका आनन्द वर्ष में सिर्फ एक बार इस बाली जात्रा में ही उठाया जा सकता है रोज लाखों लोगों के यहाँ आने के कारण उब्भोकता वस्तूओं के निर्माताओं के लिए अपने सामान का प्रदर्शन करने का ये एक उत्तम अउसर होता है विज्यापन के लिए तो ये एक सुनहेरा मौका है लगभग बंद्रासो एकर्ग शित्र में आयोजित होने वाले इस मेले का सुचारो आयोजन स्थानिया प्रशासन के लिए एक बहुत बड़ा चुनोती भड़ा कार्य होता है जिसे कटक म्यूंसिपल कॉर्परेशन, जिला प्रशासन तथा पुलीस विभाग द्वारा बखो भी निभाया जाता है बिजली विभाग द्वारा निरंतर बिजली की आपुर्ती भी एक प्रशंसनिय कार्य है हर वर्ष इसे और भी बहतर ढंक से आयोजत किये जाने के लिए कई रचनात्मक कदम उठाय जाते हैं प्लास्टिक से हो रहे परियावरन प्रदूशन के बारे में जन जागरुती पैदा करने के लिए यहां सिंगल यूज प्लास्टिक के उप्योग को निशित किया गया है 2019 में इस विशाल मेले को राज्य सरकार की मान्यता प्राप्थ हुई है केंद्र सरकार की मान्यता के साथ इसे राश्ट्रिय स्तर पर पैचान दिये जाने के लिए प्रयास जारी है झाल